एलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वीवो Y28S 5G में किस तर से 8G लाइटिंग की सेटिंग कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देख रहो हूँ टेकनिकल आरजेम आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों 8G लाइट के बारे में जो आपके बेक ग्राउंड में चारो तरफ से लाइट जलता है तो इसके लिए दोस्तों आपको यह अप्लिकेशन डाउलोड करना होगा प्ले स्टोर से जिसका नाम है 8G लाइटिंग नोटिपिकेशन तो डाउनलोड होने बाद दोस्तों इसको क्य करना है ओपेन कर लेना है ओपेन करनेक बाद यहां पर आएगा नेस्ट का ओप्शन तो इसको नेस्ट नेस्ट आपको आएगा इसको कर लेना है करनेक बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने फिलाल यह ओपेन हो रहा है लोड लेनेक बाद ओपेन हो जाएगा तो चले इसको ओपन होने देते हैं ओपन होने बाद इस पर एड़ आया थे इसको एड़ को आपको कट कर देना है इस तरह से आपको allow करना होगा आगे जाने के बाद और चार option इसमें दिया है सबसे पहले आपको background वाला light आपको मिल जाएगा इसमें से जो भी light आपको set करना है पहला वाला मैंने ok किया apply वाला पर आपको ok करना होगा apply करने के बाद यहां पर दो option आएगा इस तरह से देखना शुरू हो जाएगा आपको home screen and lock screen दो option आएगा दोनों में आप a light set कर सकते हैं यहां पर दो option आगया तो आपको दोनों में क्लिक करना है ताकि आपके screen पर आपको दिखे जो आपका mobile का screen है lock होने कबाद वहाँ पर show करें आपको दोनों पर permission दे देना है और दोनों पर set कर लेना है apply करके और apply करके set करने कबाद पहला और दूसरा पर भी मैंने set कर लिया और set करने कबाद screen पर आपको इस तरह का light जो फिलाल दिख रहा है देखिए मेरे screen पर set हो गया है और इस तरह का lighting चलना शुरू हो जाएगा add आता है तो add को cut कर देना है और आपके mobile पर हमेशा यह screen दिखेगा जो बहुत ही बेतरिन और बहुत ही संदार दिख रहा है आपके mobile पर भी इसी तरह से आपके mobile में set हो जाएगा फिलाल इसमें और भी बहुत सारे option है तो चलिए application में चलते हैं और वहाँ से दिखाते हैं फिलाल इस application को open करते हैं चलिए यह रहा application इसको open कर लिया और back करते हैं बेक करने के पाद यहां पर देख रहे हैं साथ option है साथ model से आपके mobile के screen पर आप set कर सकते हो इसमें से जो आपको select करना है सेट कर सेक्टे हो चलिए मैं दूसरा वाला सेट कर लिया हूँ जो camera का option आता है side वाला तो इस पर apply कर दिया हूँ apply करने के बाद यह आपर set का option आ रहा है तो चलिए इसपर click करते हैं और set करने का दो option आता है home screen और lock screen दोनों पर आपको क्या करना है set कर लेना है पहले पे फिर दूसरे पे दोनों option पे क्लिक करके set कर लेना है फिर आपको अपने mobile के screen पे इस तरह की lighting देखना शुरू हो जाएगी फिलाल आपके screen पे देख रहे हैं मेरे screen पे किस तरह से lighting दोड़ यह इस तरह से आपके mobile पे भी set हो जाएगा और अगर बंद करना है तो अंदर से आगे आप इसको बंद कर सकते हैं अगर आपको नहीं पफंद है तो फिलाल इसमें जितना option आ रहा है वो सारा option आप अपने mobile पे set कर सकते हो set करके और चलिए अभी wallpaper में आगे दूसरा option wallpaper का दिया है live wallpaper यानि कि हर second में वो change होता रहेगा उसका color अलग-अलग design का दिखेगा और color हर second आपकी mobile में change होता रहेगा जो भी wallpaper आप set करोगे चलिए एक wallpaper को select करता हूँ पहला वाल जो wallpaper है तो इसको अपने mobile में select करके इसको set करता हूँ चलिए आजाते है पहले वाले पे और उसको click करते है पहले वाले option पे हमने click कर दिया lock screen and home screen दो option आता है आपको दोनों पे set कर लेना है मैं दोनों पे set कर रहा हूँ कि screen lock हो तो भी दिखाई दे और screen चालू हो तो भी दिखाई दे तो दोनों पे मैं यह वाला wallpaper जो live wallpaper हर second में change होता है यहाँ पे add आया तो add को cut कर देना है फिलाल मैं add को cut कर दे रहा हूँ cut करने के बाद आपको दिखाता हूँ मेरे screen पे इसको set करके फिलाल home screen and lock screen दोनों पे मैं इसको set कर दिया हूँ सेट होनेगे बाद आपको दिखाता हूं देखिए मेरे स्क्रीन पर सेट हो गया है और हर सकेंडould हो रहा है जाए अब देखते जाएं में 10-15 सेकंड रखता हूं आप देख लिछी अभी ग्रीन हो गया अ भी बुलू भए बुलू हो रही होगा म्रेंज होता रहे किजए और फिर आप अपने मोगायल में इसको सेट करण के इसका फाeedा उठा सकते हैं दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज Nana लगा तो लाइक किजए चैनल को सब्सक्राइब की जो और सेड किज़े दोस्तोंshirt को छाई